अपनी लाइफ पे, कपड़े होगे छोटे लाज कहां से आए, रोटी होगे ब्रेंड ताकत कहां से आए, फूल होगे प्लास्टिक के खुसबू कहां से आए, चैरा होगे मेकप का रूप कहां से आए, शिक्षक होगे टूशन के विद्या कहां से आए, बोजन होगे होटल के तंदरुस्ती कहां से आए प्रोग्राम होगे केवल के संसकार कहां से आए आदमी होगे पैसे गे दया कहां से आए दंदे होगे हाई फाई बरकत कहां से आए ताले होगे पासवर सेफ़्टी कहां से आए बगत होगे स्वार्थी बगवान कहां से आए इस्तेदार हो गए वाटसप पे मिलने कहां से आए मंदिर के बाहर लिखा हुआ एक खूपशुरत सच अगर उपवास करके बगवान खुश होता तो इस दुनिया में बहुत दिनों तक खाली पेट रहने वाला बिखारी सबसे शुकी इंसान होता उपवास अन का नहीं विचारों का खरे इंसान खुद की नजर में सही होना चाहिए दुनिया तो भगवान से भी दुखी है चिड़िया जब जीवित रहती है तो वो कीड़े मकोडे को खाती है और चिड़िया जब मर जाती है तब कीडे मोकोडे उसको खा जाती है इसलिए इस बात का ध्यान रखो कि समय और सिठती कभी भी बदल नहीं सकते इसलिए कभी किसी का आप मान मत करो तुम सक्ति साली हो सकते हो पर समय तुमसे भी सक्ति साली है एक पेड़ से लाखों माचिस की तिलियां बनाई जा सकती है पर एक माचिस के तिली से लाखों पेड़ भी जलाई जा सकती है रूप दिया है मोर को तो इच्छा चीन ली इच्छा दी इंसान को तो संतोष चीन लिया और संतोष दिया संत को तो संसार चीन लिया मत कर कदी भी गुरूर अपने आप पे, ऐ इन्सान, बगवान ने तेरे और मेरे जैसे, इतनों को मिट्टी से बना कर मिट्टे में मिला दिया, इन्सान दुनिया में तीन चीजों के लिए मेहनत करता है, मेरा नाम मुचा हो, मेरा लिवास अच्छा हो, मेरा मकान खूपशूर जाते हैं, ये चंद बंगतियां, जिसने भी लिखी हैं, खूब लिखी हैं, एक पत्थर सिरफ एक बार मंदिर जाता है, और बगवान बन जाता है, इन्सान हर रोज मंदिर जाता है, फिर भी पत्थर ही रहता है, नाइस लाइन, एक औरत बेटे को जनल देने के लिए अप बस एक बार ये मिलती है, ये SMS जरूर सब तक बेजना, ये SMS मैंने पूरे दिन की महनत से बनाया है, थैंक यू